नमस्कार दोस्तों, RG Studio channel में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम राहुल है, मैं एक टीचर हूँ। RG Studio channel की तरफ से आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। इस वीडियो में मैं आपको कोर्स कोड 522, कोर्स शीर्षक है प्रारंभिक विद्यालय बच्चों की समझ, इसके लिए महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न बताऊंगा। मैं आपको बताना चाहूंगा PDPT study के महत्वपूर्ण very short answer type, short answer type और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस के लिए ये मेरा 108वां वीडियो है। इससे पहले 107 वीडियो अपलोड हो चुके हैं, जिसमें कि PDPT study के कोर्स कोड 521, 522, 523, 524 के लिए महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, जिन्हें कि आप मेरे चैनल RG Studio की प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जो प्रश्न मैं बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और पूरे चांसेस हैं कि ये लघु उत्तरीय या दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के रूप में पेपर में आएगा। यहाँ प्रश्न है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की अवस्था का वर्णन कीजिए। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की अवस्था का वर्णन कीजिए। मैं आपको बताना चाहूंगा, जो कैंडिडेट्स PDF के द्वारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मंगाना चाहते हैं वो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और मैंने PDPT study के लिए एक WhatsApp group बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस प्रश्न में पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की अवस्था का वर्णन करना है। तो जो कैंडिडेट्स PDPT के एग्जाम देने जा रहे हैं वो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। इसका उत्तर है संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की क्या अवस्थाएं होती हैं? ज्ञानात्मक विकास बोध अथवा संज्ञान का अर्थ है, जो ज्ञानात्मक विकास होता है जिसे कि बोध अथवा संज्ञान कह सकते हैं, उसका अर्थ है मस्तिष्क। यदि मस्तिष्क पूर्णतः विकसित है तो बौद्धिक क्रियाओं में तीव्र वृद्धि होती है। यदि बच्चे का मस्तिष्क पूर्ण विकसित है तो बौद्धिक क्रियाओं में तीव्र वृद्धि होती है। जैसे जो बौद्धिक क्रियाएं इसके जैसे कि भाषा, कौशल, चिंतन, तर्क, संप्रत्यय, निर्माण, विश्लेषण, संश्लेषण आदि। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास को चार अवस्थाओं में विभाजित किया जाता है। पियाजे है जो मनोवैज्ञानिक थे, इन्होंने संज्ञानात्मक विकास को चार अवस्थाओं में विभाजित किया है। पहली है इंद्रजनित अथवा संवेदी चालक अवस्था। इंद्रजनित अथवा संवेदी चालक अवस्था 0 से 2 वर्ष तक की जो अवस्था होती है उसको इंद्रजनित अथवा संवेदी चालक अवस्था कहते हैं। इसे भी दो उप अवस्थाओं में विभाजित किया गया है। जो इंद्रजनित अथवा संवेदी चालक अवस्था है इसे भी दो उप अवस्थाओं में विभाजित किया जाता है। पहली है परिवर्ती क्रियाओं की अवस्था। परिवर्ती क्रियाओं की अवस्था यह 0 से 1 माह तक होती है, जैसे चूसना। परिवर्ती क्रियाओं की अवस्था 0 से 1 माह तक की होती है, जैसे चूसना। सेकंड पे है प्रारंभिक चक्रीय अवस्था। प्रारंभिक चक्रीय अवस्था 1 से 4 माह तक होती है। परिवर्ती प्रतिक्रियाओं में तालमेल हो जाना, जैसे परिचित व्यक्तियों के लिए सिर घुमाना।
जो प्रारंभिक चक्रीय अवस्था होती है 1 से 4 माह तक की, उसमें परिवर्ती प्रतिक्रियाओं में तालमेल हो जाता है, जैसे परिचित व्यक्तियों के लिए सिर घुमाना। द्वितीय चक्रीय अवस्था 4 से 6 माह तक की होती है, द्वितीय चक्रीय अवस्था के नाम से जानते हैं। इसमें स्पर्शीय क्रियाएं बढ़ जाती हैं और बालक वो क्रियाएं करना पसंद करता है जो उसे आनंद प्रदान करती हैं, जैसे प्रिय खिलौना पकड़कर रखना। द्वितीय चक्रीय अवस्था जो होती है ये 4 से 6 माह तक की होती है। इसमें स्पर्शीय क्रियाएं बढ़ जाती हैं और बालक वो क्रियाएं पसंद करता है जो उसे आनंद प्रदान करती हैं, जैसे प्रिय खिलौना पकड़कर रखना। 4 पे है द्वितीय आरेखीय समन्वयन की अवस्था। द्वितीय आरेखीय समन्वयन की अवस्था ये 8 से 12 माह तक की होती है। अनुकरण की अवस्था प्रारंभ हो जाती है। अनुकरण मतलब एक दूसरों को बच्चा कॉपी करने लगता है, दूसरों की नकल करने लगता है और बालक अपने व्यवहार के प्रति व्यवस्थित हो जाता है। बालक अपने परिवार के जो बालक का व्यवहार है, बिहेवियर है, उसके प्रति व्यवस्थित हो जाता है, ऑर्गेनाइज हो जाता है। जैसे कि भोजन के समय पारिवारिक सदस्यों के साथ बैठना, और वो भोजन के समय पारिवारिक सदस्यों के साथ बैठना पसंद करता है। फिफ्थ पे है तृतीय चक्रीय प्रतिक्रियाओं की अवस्था। तृतीय चक्रीय प्रतिक्रियाओं की अवस्था 12 से 18 माह अब बालक प्रयास व त्रुटि के द्वारा सीखना आरंभ कर देता है। तृतीय चक्रीय प्रतिक्रियाओं की अवस्था जो कि 12 से 18 माह तक होती है, उसमें बालक प्रयास व त्रुटि के द्वारा सीखना आरंभ कर देता है। 6 पे है मानसिक शक्तियों के संयोग के द्वारा नए अर्थों की खोज। मानसिक शक्तियों के संयोग के द्वारा नए अर्थों की खोज 18 से 24 महीने तक होती है। बालक वस्तुओं व व्यक्तियों की उपस्थित व अनुपस्थित को जानने लगता है। जो बालक होता है वो वस्तुओं व व्यक्तियों की उपस्थित व अनुपस्थित को जानने लगता है। जैसे कि बालक यह समझने लगता है कि उसके पिता बाहर गए हैं और कुछ समय बाद वापस आ जाएंगे। बालक ये समझने लगता है कि अभी उसके पिता जो है वो बाहर गए हैं और कुछ समय बाद वापस आ जाएंगे। सेकंड पे है पूर्व सक्रिय अवस्था, जो कि 2 से 7 वर्ष तक की होती है। पूर्व सक्रिय अवस्था 2 से 7 वर्ष होती है। इसकी दो उप अवस्थाएं हैं। पहली है पूर्व संप्रत्यात्मक अवधि। पूर्व संप्रत्यात्मक अवधि 2 से 4 वर्ष में इसको बताया है। इस समय बालक अनुकरण द्वारा जल्दी सीखता है। जो पूर्व संप्रत्यात्मक अवधि होती है जो कि 2 से 4 वर्ष होती है, इस समय बालक अनुकरण द्वारा जल्दी सीखता है। बालक अनुकरण करता है और जल्दी सीखता है। शिक्षक का अनुकरण करके कविता सीखना, वह शिक्षक का अनुकरण करके कविता सीखना वह वस्तुओं को जीवंत रूप में देखता है, यहाँ तक कि अपने खिलौनों से बात करता है। इस अवस्था में वह अपने विचारों में दृढ़ हो जाता है और अपने को सदैव सही मानता है। तो पूर्व सक्रिय अवस्था की जो 2 से 7 वर्ष होती है, इसकी दूसरी अवस्था होती है सहज ज्ञान की अवस्था।
दूसरी होती है सहज ज्ञान की अवस्था, ये 4 से 7 वर्ष तक की होती है। इस अवस्था में भाषा विकास भलीभांति हो जाता है। जो सहज ज्ञान की अवस्था होती है जो कि 4 से 7 वर्ष होती है, इस अवस्था में भाषा विकास भलीभांति हो जाता है। बच्चे का जो भाषा विकास है वो भलीभांति हो जाता है। वह तार्किक आधार पर चिंतन करने लगता है। बच्चा तार्किक आधार पर चिंतन करने लगता है, उसमें गलत व सही करने का अंतर आ जाता है। जो 4 से 7 वर्ष तक की अवस्था है सहज ज्ञान की अवस्था, उसमें बच्चे का भाषा विकास भलीभांति हो जाता है, वह तार्किक आधार पर चिंतन करने लगता है, उसमें गलत व सही करने का अंतर आ जाता है। थर्ड पे है अमूर्त संक्रिया की अवस्था। अमूर्त संक्रिया की अवस्था होती है 7 से 12 वर्ष तक की अवस्था जो होती है उसे अमूर्त संक्रिया की अवस्था कहते हैं। बालक अब अपने कल्पना जगत से बाहर निकल आता है, उसके अंदर समस्या समाधान की क्षमता आ जाती है। अमूर्त संक्रिया की अवस्था में बालक अपने कल्पना जगत से बाहर निकल आता है और उसके अंदर समस्या समाधान की क्षमता आ जाती है। अब वह गणित में सवालों का समाधान हल ढूंढने का प्रयास करने लगता है। चौथी है औपचारिक संक्रिया की अवस्था, 12 वर्ष या उससे अधिक। औपचारिक संक्रिया की अवस्था 12 वर्ष या उससे अधिक की जो अवस्था होती है उसको औपचारिक संक्रिया की अवस्था कहते हैं। बालक की मानसिक शक्तियों का विकास की चिंतन प्रक्रिया क्रमबद्ध हो जाती है। जो बालक का मानसिक विकास होता है उसकी चिंतन प्रक्रिया क्रमबद्ध हो जाती है और वे अपने अनुभवों का प्रयोग करना सीख जाते हैं। बालक जो होते हैं वो अपने अनुभवों का प्रयोग करना सीख जाते हैं, लेकिन यह उनकी बुद्धि और शिक्षा पर निर्भर करता है। यह उनकी बालक की बुद्धि और शिक्षा पर निर्भर करता है। तो इस वीडियो में मैंने आपको पियाजे द्वारा जो संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं बताई है उसके बारे में बताया। ये पूरे चांस है कि ये प्रश्न लघु उत्तरीय या दीर्घ उत्तरीय रूप में आएगा। तो इस प्रश्न को अच्छी तरह से ये जो इसकी अवस्थाएं हैं इनको एक पेपर में लिख लीजिए ताकि आपको याद रहे। और जो कैंडिडेट्स PDF के द्वारा नोट्स मंगाना चाहते हैं वो मुझे अपना नाम और PDPT लिख के व्हाट्सअप कर सकते हैं। कृपया वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर और कमेंट कीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य ऑन कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।